Hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ITC की। सो, वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर आप एक इंट्राडे ट्रेडर हो तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो ITC अगर आप देखोगे तो काफ़ी हद तक अच्छे रिटर्न हमें देता हुआ नजर आया है। पिछले कुछ टाइम से स्टॉक अच्छे रिटर्न दे रहा है। आज भी स्टॉक ने अगर देखें वन पॉइंट थर्टी रुपीज़ के अराउंड तक की यहाँ पर रिटर्न दिए हैं 0.29% के बेसिस पे, और स्टॉक ने क्लोजिंग दी इन रिटर्न्स के साथ 444.10 रुपीज़ के लेवल पे। यहाँ पर अगर देखें तो ITC में JP MORGAN की ओर से कुछ अपडेट्स आई है, कुछ टारगेट इन्होंने अपडेट्स किए हैं, उसके बाद स्टॉक में और एक अच्छी बढ़त हमें देखने को मिल सकती है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो पाँच दिन में काफ़ी तगड़े फ्लक्चुएशन स्टॉक में देखने को मिलेंगे। कभी नेगेटिव न्यूज़ आई, कभी पॉजिटिव न्यूज़ आई, और अब फिर से अगर देखोगे तो JP MORGAN की ओर से कुछ अपडेट्स आए हैं, उसके बाद स्टॉक फिर से अच्छे रिटर्न्स की ओर बढ़ रहा है। आप खुद देख सकते हो काफ़ी हद तक वो अपसाइड डाउन मोमेंटम नज़र आया है पिछले पाँच दिनों में। चालीस पैसे के अराउंड शेयर अगर आप देखो तो गिरता हुआ नजर आया है। वही अगर देखें तो लास्ट वन मंथ की अगर बात कर लें तो लास्ट वन मंथ में ये शेयर अब बारह रुपये पैंसठ पैसे के अराउंड यहाँ पर एक अच्छी बढ़त के साथ बढ़ता हुआ हमें नज़र आया है। और शेयर ने अच्छे रिटर्न्स दिए हैं। यहाँ पर स्टॉक ने एक ब्रेकआउट दिया था, उसके बाद शेयर और भी बेहतरीन मोमेंटम बताता हुआ हमें नजर आया। उसके बाद यहाँ पर देखोगे एक सपोर्ट स्टॉक ने लिए और सपोर्ट के साथ ही आगे बढ़ रहा है, आगे बढ़े और यहाँ पर आप देखोगे तो छः महीने में स्टॉक 105.70 रुपीज़ के अराउंड तक के रिटर्न दे चुका है। Thirty, thirty one point four twenty four percent के बेसिस पे रिटर्न्स रहे हैं। और यहाँ पर आप खुद देख सकते हो ब्रोकरेज फर्म है JP MORGAN, और इनकी ओर से अगर देखे जाए तो कुछ टारगेट्स इनकी ओर से मेंटेन किए गए हैं और जो रेटिंग है इनकी बाई साइड की ओर है। और यहाँ पर जो टारगेट इनकी ओर से दिया जा रहा है, टारगेट प्राइस है फोर हंड्रेड एंड एटी रुपीज़ का। तो यहाँ पर ये काफ़ी बड़ा इम्पैक्ट डालने वाला है ITC के ऊपर, और ITC का शेयर फिर से ऊपर की ओर यहाँ पर एक बुल रन में भागने वाला है। तो कुछ लेवल्स भी हैं, कुछ यहाँ पर लेवल्स हैं जिनकी बदौलत हम देखेंगे ITC आगे कितना बढ़ेगा। तो यहाँ पर आप देखो तो काफ़ी लोग इसमें पॉजिटिव भी हैं। यहाँ पे अगर देखा जाए तो स्टॉक में 70% लोगों की ओर से बाय करने के लिए कहा जा रहा है, और वही अगर देखें 10% लोगों की ओर से स्टॉक में होल्ड करने के लिए भी कहा जा रहा है। टोटल नंबर्स की अगर बात कर लें तो 80% लोग हैं जो स्टॉक में यहाँ पर आपको पॉजिटिव नज़र आने वाले हैं। साथ ही 20% लोग हैं जो स्टॉक में यहाँ पर सेल करने के लिए भी कह रहे हैं। तो काफ़ी हद तक यहाँ पर आप देखोगे तो पॉजिटिव रेटिंग हमें ITC में नज़र आ रही है।
बात कर लेते हैं इसके डिविडेंड की भी। तो कंपनी की ओर से दो डिविडेंड अनाउंस किए गए थे, एक है फाइनल डिविडेंड और सेकंड है स्पेशल डिविडेंड। तो फाइनल डिविडेंड है six point seventy five rupees के अराउंड तक का, और जो यहाँ पर अब स्पेशल डिविडेंड है वो है two point seventy five rupees का। तो यहाँ पर टोटल की अगर बात टोटल कर लिए जाए तो नौ रुपये पचास पैसे आपको हर शेयर पे मिलने वाले हैं। तो जिन जिन लोगों ने यहाँ पे स्टॉक को तीस मई से पहले बाय किया होगा उन्हें मिला होगा, और ये पैसा अकाउंट में कब क्रेडिट होगा, नौ रुपये पचास पैसे का यहाँ पर जो ये पैसे है डिविडेंड के कब पे आउट होंगे, कब पेमेंट की जाएगी आपके अकाउंट में। तो यहाँ पर आप देखोगे तो सत्रह अगस्त 2023 यहाँ पर ए एक्स एस की जो डिविडेंड की पेमेंट डेट है वो आपके सामने है। सत्रह अगस्त 2023 इसके डिविडेंड की पेमेंट डेट है और इस, इसी दिन आपके अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र किए जाएंगे। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब बात कर लेते हैं लेवल्स की। तो लेवल्स के ऊपर हम आ गए हैं और यहाँ पर शेयर अगर आप देखोगे तो एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न यहाँ पर बनाता हुआ नज़र आ रहा है। एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न स्टॉक ने यहाँ पर क्रिएट किया है। वही अगर आप देखोगे तो आज शेयर ने काफ़ी अपसाइड डाउन मोमेंटम बताया, बट एट द एंड अच्छे रिटर्न्स के साथ ही क्लोजिंग दी। यहाँ पर आप देखो तो शेयर यहाँ से बढ़ा था आज और एक यहाँ से गिरा पहले four four hundred and forty five के लेवल से, और इसने सपोर्ट लिया four hundred and forty three rupees के लेवल पे, और यहाँ से सपोर्ट लेते ही ये शेयर ऊपर की ओर यहाँ पर हमें जाता हुआ नजर आया। स्टॉक ने बेहतरीन रिटर्न दे दिया, बट अगेन एक गिरावट रही और अगेन इसने सपोर्ट लिया 443 के लेवल से। यहाँ से गिरावट आई और अगेन इसने यहाँ पर सपोर्ट ले लिया, फिर ऊपर गया, फिर अगेन यहाँ पर सपोर्ट लिया और यहाँ से एक अच्छी रैली यहाँ पर इसने बताई। फिर इसने रिजेक्शन लिया 445 के लेवल से और अगेन 444.44 के लेवल पे इसने सपोर्ट ले लिया। तो अपसाइड डाउन मोमेंटम हमें देखे हैं ITC में और at the end positive return ही देखने को हमें मिले। तो ये सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न के साथ साथ एक pole and flag type pattern भी है, यहाँ पर आप देख सकते हो। Pole and flag type pattern भी आपको यहाँ पर नज़र आ जाएगा। और वही अगर ऊपर का लेवल स्टॉक ने ब्रेक कर दिया, ऊपर के लेवल को अगर इसने ब्रेक कर दिया तो यहाँ से रिटर्न और भी बेहतरीन होने वाले हैं और भी शानदार रैली स्टॉक में हमें देखने को मिलने वाली है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो वही अगर आगे बढ़े तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक में थर्टी मिनट के चार्ट फ्रेम पर आपको काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव पैटर्न्स देखने को मिलेंगे। तो थर्टी मिनट के चार्ट फ्रेम पर भी सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न देखने को मिलेगा। इस पैटर्न का ब्रेकआउट हमें मिल चुका है।
यहाँ पर आप देखोगे तो शेयर में four hundred and fifty one rupees के लेवल से ऑलरेडी इसने रिजेक्शन यहाँ से लिया है। बिल्कुल गिरावट है स्टॉक ने यहाँ से बताई है। और उसके बाद स्टॉक यहाँ पर आप देख सकते हो सपोर्ट भी लेता हुआ नजर आया। ऊपर से अगेन इसने रिजेक्शन लिया, फिर एक सपोर्ट लिया, तो अपसाइड डाउन मोमेंटम स्टॉक में हमें देखने को मिला। एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न हमें शेयर में देखने को मिल गया। उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ब्रेकआउट यहाँ पर हमें मिला। ब्रेकआउट के बाद ये शेयर ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद थोड़ा साइडवेज है, बट वही अगर देखो तो इस जो ट्रेड लाइन मैंने बनाई है, इस ट्रेड लाइन को अगर ये ब्रेक करता है तो आने वाले टाइम में और भी बेहतरीन रिटर्न मिलेंगे। इस ट्रेड लाइन के साथ साथ यहाँ पर इस लेवल को भी ब्रेक करना होगा, क्योंकि यहाँ से भी ये शेयर गिरा है, आप देख सकते हो। और इस लेवल को अगर इसने ब्रेक किया तो यहाँ से बिल्कुल 451 का जो लेवल है, ये लेवल ईजी अचीव यहाँ पर होने वाला है। तो इन लेवल्स का भी आपको ध्यान रखना है। और ये लेवल वन फोर हंड्रेड एंड फिफ्टी वन का ब्रेक हुआ तो और नए बड़े हाई इसमें लगने वाले हैं, न्यू ऑल टाइम हाई लगेंगे। तो ITC को हम काफ़ी टाइम से ट्रेस ट्रैक कर रहे थे और जब जब इसमें पैटर्न्स क्रिएट हुए तब तक मैंने अपडेट किया। काफ़ी अच्छे अच्छे पैटर्न्स इसमें क्रिएट हुए हैं। पहले भी एक fall and flag type pattern बना था, फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न भी यहाँ से हम कह सकते हैं। यहाँ से भी ब्रेकआउट मिला था, स्टॉक ने सस्टेन करके एक बड़ा हाई यहाँ पर लगा और उसके बाद अगेन एक fall and flag type pattern हम इसे कह सकते हैं, आप देख सकते हो fall and flag type pattern ही है और इसके बाद भी ब्रेकआउट मिल गया। तो जिस तरीके से शेयर में ये सी रैली हमें देखने को मिली, एक ऐसी तगड़ी रैली है, वैसी ही रैली हमें आगे भी देखने को मिलने वाली है। तो यहाँ पर क्लियरली JP MORGAN की ओर से जो 480 का टारगेट दिया जा रहा है वो यहाँ पर अचीव हो सकता है, क्योंकि fall and flag type pattern का यहाँ पर जो यहाँ पे मतलब है वही यही है कि पहले जो रैली आई है स्टॉक में, फिर उसके बाद जो आप यहाँ पर फ्लैग क्रिएट हुआ है और जो पॉल क्रिएट हुआ था वैसा ही पॉल इसके बाद ब्रेकआउट के साथ क्रिएट होगा, आपको ये चीज़ पता होगी। तो बिल्कुल ये रिटर्न हमें मिल जाएंगे। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एनालिसिस कर लेना। Thank you.